तो अब आप भी WhatsApp के अंदर एआई को यूज कर सकते हैं, जो कि आज के इस video में मैं आपको दिखाऊंगा और काफी सारे जो ऐसे ट्रिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो कि आप में से काफी लोगों को पता नहीं होंगे। तो video को लाइक जरूर कर देगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। तो चलिए आज के video को स्टार्ट करते हैं। क्या आप जानते हैं कि अब आप WhatsApp के अंदर जो है एआई के फीचर को भी यूज कर सकते हैं? तो सिंपली आपने क्या करना है, आपने अपने फोन के अंदर इस नंबर को सेव कर लेना है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद जो है एआई के काफी सारे फीचर्स आपके फोन के अंदर इनेबल हो जाएंगे। उसके बाद जो है आपने इस नंबर के साथ जो है जो भी आप इससे पूछना चाहते हैं, जो भी आप इसके अंदर इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि आपने किसी के लिए कोई अच्छा सा मैसेज भेजना है, बर्थडे मैसेज, तो आप उसको भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप मैसेज लिख सकते हैं, राइट ए बर्थडे विश, और उसके बाद जैसे ही आप एंटर करेंगे उसके बाद जो है ये एआई का फीचर जो है आपको काफी अच्छा जो है यहाँ पे मैसेज लिख कर दे देगा, जिसको आप अपने फैमिली मेंबर्स या किसी भी फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं। इवन और भी काफी सारे फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, जैसे आप कोई भी करेंसी कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप इसके अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने लिखा है eighty dollar is equal to Indian rupees यानी I N R. तो अब देखते हैं आपको किस तरीके से ये रिजल्ट्स यहाँ पे प्रोवाइड करता है। तो ये देखिए इसने यहाँ पे आपको रिजल्ट दे दिया है eighty dollar is equal to six six four four seven zero Indian rupees. तो ये काफी सारे जो है एआई के फीचर जो है अब आप इसके थ्रू यहाँ पे कर सकते हैं। जो नंबर मैंने आपको बताया उसको अपने अपने फोन के अंदर सेव कर लेना है और उसके बाद जो है आप एआई के टूल को अपने फोन के अंदर यूज कर सकते हैं। इवन जो है अगर आपने कोई मैसेज को सेंड कर दिया है तो अब आप उसको एडिट भी कर सकते हैं, बट 15 मिनट्स के अंदर ही आप उसको एडिट कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि आपसे यहाँ पे कोई गलती हो गई है, आप इसके ऊपर टैप करेंगे, मेनू के बटन के ऊपर जाएंगे और एडिट करेंगे और उसके अंदर जो भी आप चेंजेस करना चाहें वो आप यहाँ पे आप इजीली कर सकते हैं। जो भी आपके यहाँ पे लगते हैं कि आपसे कोई मिस्टेक्स हो गई हैं उनको चेक कीजिए और उसके बाद उनको एडिट कर दीजिए, उसके बाद वो एडिट होता है। बट शर्त यह है कि आपको 15 मिनट्स के अंदर ही इसको एडिट करना पड़ेगा, उसके बाद आप इसको एडिट नहीं कर सकते हैं। इवन जो है अगर आपको लगता है आप किसी ऐसे पर्सन के साथ चैट कर रहे हैं और आपको लगता है कि उस चैट को लॉक करना है ताकि कोई उसको देख ना पाए और कोई भी उसको एक्सेस ना कर पाए, तो सिंपली आप क्या कीजिए, उस चैट के ऊपर जाइए और चैट के ऊपर जो आपको यहाँ पे सारे के सारी इन्फो होती है आपने उसके ऊपर टैप करना है और जैसे ही आप सबसे नीचे जाएंगे तो वहां पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चैट लॉक, और जैसे ही आप इस चैट को लॉक करेंगे तो यहाँ पे आपको मैसेज आएगा keep this chat locked and hidden. आप इसको अपने फिंगरप्रिंट या फेस अनलॉक के साथ जिसके साथ भी यूज करना चाहें उसके साथ आप कर सकते हैं। हमने फिंगरप्रिंट के साथ इसको सेटअप किया तो अब देखिए हमारी जो चैट थी वो यहाँ से रिमूव हो चुकी होगी। तो ये देखिए वो चैट जो है यहाँ से अब रिमूव होगी। आपको उसको एक्सेस करने के लिए कुछ इस तरीके से आप स्वाइप डाउन करेंगे, आपको यहाँ पे एक लॉक चैट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इसके ऊपर टैप कीजिए, उसके बाद जो है वो चैट जो है आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से अपनी चैट्स को भी आप लॉक कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जब कभी भी आप WhatsApp के अंदर किसी को भी कोई फोटोग्राफ या कोई video भेजते हैं तो वो उसकी क्वालिटी को कंप्रेस कर देता है और हाई क्वालिटी में आप फोटोज को नहीं भेज पाते हैं। बट अब आप ये चीजें जो है इजीली कर सकते हैं। सपोज कीजिए किसी भी इमेज को आप सेंड कर रहे हैं तो अगर आप ऊपर देखें तो अब आपको यहाँ पे एक एचडी का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे ही इसके ऊपर टैप करेंगे ये आपको बोलेगा आप एचडी क्वालिटी में भी इस फोटो को सेंड कर सकते हैं और जैसे ही आप इसको सेंड करेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे एचडी का मार्क भी देखने को मिलेगा, जिसके थ्रू आपको पता चल जाएगा कि आपने जो फोटोग्राफ सेंड की है वो एचडी क्वालिटी में ही नेक्स्ट पर्सन तक रिसीव हुई है। तो ये फीचर को भी आपको जरूर यूज करना चाहिए।
इवन जो है अब अपनी चैट के अंदर आप जो है स्टिकर्स को भी क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली क्या कीजिए, मैसेज के ऊपर जाइए, अपने इमोजीज के ऊपर जाइए, वहां पे आपको लास्ट पे जाना है तो स्टिकर का ऑप्शन मिलता है। अब आप क्रिएट के ऊपर टैप करेंगे, यहां से आप जो है किसी भी इमेज को जो है क्लिक एज ए स्टिकर शेयर कर सकते हैं। तो जैसे आप इसके ऊपर टैप करेंगे, उसके बाद आप किसी भी इमेज को आप सिलेक्ट करिए, एक ऑटोमेटिकली जो है उसको जनरेट करेगा एज ए स्टिकर और आप उसको एज ए स्टिकर जो है अब वहां पे यूज कर सकते हैं। देखिए हमने एज ए स्टिकर इसको यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। तो आप जो है काफी अच्छे स्टिकर्स जो है अपने WhatsApp में क्रिएट कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स या अपने फैमिली मेंबर के साथ इनको आप शेयर भी कर सकते हैं। मोस्टली जो है WhatsApp जो है काफ़ी लोग यूज़ करते हैं और कई बार उनको ये डाउट रहता है कि कहीं उनको कोई फ़ोन लेके कोई WhatsApp को चेक तो नहीं करेगा। तो अब आप WhatsApp को लॉक भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपने क्या करना है, मेनू पर जाइए, इसके सेटिंग्स पर जाइए। सेटिंग्स में आपको प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है। प्राइवेसी के ऑप्शन में जाएंगे, सबसे नीचे जाएंगे तो अब आपको यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन मिलता है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करेंगे आप इसको अपने फिंगरप्रिंट या फेस अनलॉक के साथ इनेबल कर सकते हैं। तो देखिए हम इसको फिंगरप्रिंट के साथ इनेबल करते हैं। तो इसके बाद पूछता है कि जो आपने लॉक करना है वो उसको इमीडिएटली करना है या एक मिनट बाद यूज करना है या थर्टी मिनट्स के बाद आप लॉक करना है। तो आप जैसे इमीडिएटली करेंगे और उसके बाद आप WhatsApp को जैसे ही क्लोज कर देंगे ये ऑटोमेटिकली जो है लॉक हो चुका होगा। और जब भी आप नेक्स्ट टाइम कोई भी WhatsApp आपको ओपन करेगा तो जब तक वो उसको अनलॉक नहीं करेगा वो चैट को नहीं चेक कर पाएगा। तो ये देखिए हम इसको ओपन करते हैं तो अब ये जो है हमसे लॉक पूछता है, जब तक हम इसको अनलॉक नहीं करेंगे आप कोई भी चैट्स को रीड नहीं कर पाएंगे। तो आपको ये फीचर भी जरूर अपने WhatsApp के अंदर यूज करना चाहिए। WhatsApp ने एक और नया फीचर जो है इंट्रोड्यूस किया है जो कि काफी हैंडी है। कई बार क्या होता है आपको चीजें याद रखनी होती हैं, कुछ रिमाइंडर्स होते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जैसी मैसेज के ऊपर टैप करेंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है मैसेज योरसेल्फ। आप इसके ऊपर टैप करिए और अपने हिसाब से अपने आप को ही आप यहाँ पे मैसेज भेजते हैं, कोई भी रिमाइंडर्स या कुछ भी चीज़ जो आप याद रखना चाहते हैं उसको अपने WhatsApp के अंदर ही आप अब रख सकते हैं एज ए रिमाइंडर। तो ये फीचर भी आपको जरूर यूज करना चाहिए मैसेज योरसेल्फ का। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, पहले आप जब WhatsApp था अपने फ़ोन के अंदर एक ही यूज़ कर पाते थे या फिर आपने एक और अकाउंट यूज़ करना पड़ता था तो आपको उस एप्लीकेशन को क्लोन करना पड़ता था या कोई दूसरा फ़ोन यूज़ करना पड़ता था। बट अब आप इसकी सेटिंग्स में अगर जाएं तो आप काफ़ी सारे मल्टीपल WhatsApp अकाउंट यहाँ पे यूज़ करते हैं। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है जहाँ से आप एक से ज़्यादा WhatsApp जो अकाउंट एक ही फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। अब कई बार ऐसा होता है कि आपने किसी को मैसेज करना होता है, कोई आपको पर्सन बोलता है कि उसको मैसेज कर दीजिए, एड्रेस भेज दीजिए, या कोई भी कोरियर वाला होता है उसको लोकेशन भेजनी होती है, तो कई बार जो है आपको उसका नंबर सेव करना पड़ता है। तो आप जो है बिना नंबर सेव किए भी आप किसी भी पर्सन को जो है डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मैसेज योरसेल्फ करके आप अपना यहाँ पे एक अकाउंट बना लीजिए। उसके बाद क्या है, जिस भी नंबर को आपने मैसेज भेजना है उसको आप यहाँ पर टाइप करके, जैसे कि मैंने एक नंबर यहाँ पे टाइप कर रखा था, आप जिस नंबर को टाइप करके अपने आप को सेंड कर दीजिए। और जैसे आप इसके ऊपर टैप करेंगे ये आपको बोलेगा कि चैट विद WhatsApp या कॉल ऑन WhatsApp या ऐड टू कॉन्टैक्ट। तो चैट विद WhatsApp करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है चैट विंडो खुल जाएगी और आप डायरेक्टली बिना फोन नंबर को सेव किए हुए अपने फोन में से किसी भी पर्सन को मैसेज कर सकते हैं या फिर WhatsApp कॉल भी कर सकते हैं।
अब कई बार क्या होता है कि आपके फ़ोन के अंदर जो है काफ़ी सारे WhatsApp की चैट्स होती हैं, बट कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पर्सन्स होते हैं जिनके मैसेज को आप सबसे पहले रिप्लाई करना चाहते हैं, सबसे पहले उनको देखना चाहते हैं। तो अब जो है आप अपनी चैट्स को पिन भी कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि हम आपको इस चैट को पिन करना है, सबसे ऊपर लाना है टॉप पे, तो आप इसके ऊपर कुछ इस तरह से होल्ड रखेंगे, आपको नीचे ऊपर एक पिन का बटन यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसके ऊपर टैप कीजिए। अब ये चैट जो है आपकी यहाँ पे पिन हो जाएगी और हमेशा हम टॉप पे ही रहेगी, चाहे कोई भी मैसेज इसके बाद आए, ये चैट जो है हमेशा टॉप पे रहेगी। अगर आपको वापस अनपिन करना है तो वापस आप इसको अनपिन भी यहाँ से कर सकते हैं। तो ये कुछ अमेजिंग ट्रिक्स थे जो मैं आपके साथ WhatsApp के आज के इस video में शेयर करना चाहता था। आपको एआई का फीचर जो है जरूर यूज करना चाहिए, क्योंकि एआई के थ्रू जो है आप काफी सारी चीजें जो है WhatsApp के अंदर आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये WhatsApp रिलेटेड video पसंद आया होगा। अगर आपके पास कोई और WhatsApp की टिप्स एंड ट्रिक्स है तो नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए take care and bye bye.